जो लड़ाई है वो किस तरीके की, क्योंकि आज बड़ा शो किया है मुख्यमंत्री ने और आगे पूरा ऐलान किया है कि उनकी लड़ाई किस तरीके से रहेगी।
देखिए, वो सत्ता में हैं, सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग कर रहे हैं, जो उनसे बन पड़ता है कर रहे हैं। और आप ये बताइए, अगर आपने पांच साल बहुत अच्छे काम किए तो आज ऐसा क्यों हो रहा है कि आपको पूरी फौज उतारनी पड़ती है नॉमिनेशन में, और वो भी फिर समय और वो मुहूर्त तय करके, यानी कि आपके अंदर डर है। मुख्यमंत्री जी हताश हैं, निराश हैं, और कानून व्यवस्था जो उत्तर प्रदेश में कल हुआ वो आपने देख ही ली है। जनता जवाब देने के लिए तैयार बैठी है। मुझे तो, मैं आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूं, मैंने ट्वीट भी किया है, मुझे डर है कि मुख्यमंत्री सत्ता का और धनबल का दुरुपयोग ना करके मेरा नॉमिनेशन ना कैंसिल करवा दें, जबकि मैं अपनी तरफ से पूरी प्रिपरेशन कर रहा हूं कि कोई ऐसा चूक ना हो। लेकिन मुझे विश्वास है, क्योंकि जिस तरह मैं कार्यशैली देख रहा हूं मुख्यमंत्री की, वो इतने डर में है कि हो सकता है मेरा नॉमिनेशन कैंसिल करवा दें।
लेकिन ये शंका आपको क्यों है नॉमिनेशन रद्द करवाने की? क्या आपको यह ऐसा लग रहा है कि गोरखपुर में आपको जो रिस्पांस मिला, आप गए भी थे गोरखपुर, क्या आप उस रिस्पांस के आधार पर ये बात कह रहे हैं, किस आधार पर कह रहे हैं?
मैं इस आधार पर कह रहा हूं, मैंने चुनाव आयोग को एक लेटर लिखा था। वहां जो अभी एसएसपी हैं, वो एसएसपी बीजेपी के एक सांसद हैं, उनके दामाद हैं, उनका निजी, मैंने खुद उनको देखा कि वो ट्वीट रीट्वीट करते हैं मुख्यमंत्री के। उन पे मनीष गुप्ता हत्याकांड का इतना बड़ा मामला लगा और वो सरकार की छवि को मैनेज करने में लगे थे कि वो एक अधिकारी कहता है कि मुख्य क्या होगा मुकदमे से, कोर्ट के चक्कर काटते फिरोगे, जबकि ये कहना चाहिए कि हम न्याय दिलाएंगे। तो मैं समझता हूं कि सरकारी सिस्टम पे उनका कब्जा है और वो उसका दुरुपयोग करेंगे। और क्योंकि जनता ने जो मैं पीसी करके आया उसके बाद मुझे हजारों फोन आए, और कोई ऐसी कोई ऐसा समाज नहीं है इस व्यवस्था का जिसका फोन ना आया हो, जिस समाज ने ना कहा मुझसे कि हम वोट देने को तैयार हैं, बस खुल के सामने इसलिए नहीं आ सकते क्योंकि मुख्यमंत्री रासुका लगा देंगे या पुलिस के लोग आके हमें धमकाएंगे। तो जब आपने अपनी जाति के लोगों को वहां स्थापित करके चुनाव जीतने के लिए साथ करने अपनाए हैं तो मेरा डर लाजमी है। लेकिन मैं जानता हूं अगर मुख्यमंत्री अपने आप को ताकतवर समझते हैं और उन्होंने वो उन्होंने काम किया है, तो फिर वो जनमत का सम्मान करें और चुनाव में जनता के ऊपर फैसला छोड़े कि वो किसको नेता चुनना चाहते हैं वहां से।
तो आपको लगता है कि ये पूरा जो चुनाव है वो जातीय कहीं ना कहीं होता जा रहा है? आप भी आरोप लगा रहे हैं कि मुख्यमंत्री अपने जातिगत समीकरणों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
नहीं, मुख्यमंत्री अपनी जाति के अधिकारी कर्मचारियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो करते आए हैं। उनकी जाति के लोग माफिया होते कहाँ हैं उत्तर प्रदेश में? और यहाँ भी जहां मैं हूं आज प्रचार में, यहाँ भी उनके स्वजाति के मिनिस्टर हैं। अभी मैं आया, मुझे बताया कार्यकर्ताओं ने कि एसएचओ आके धमका के गए। मैं झूठ नहीं बोलता हूं। हमारे मेला मंदिर रोड पे रविदास मंदिर है, वहां कार्यकर्ताओं को धमका के गए। तो मैंने अभी यहाँ के एसएसपी को फोन किया ऑन रिकॉर्ड कि मैंने कहा कि ठीक है, चुनाव है, उनसे कहिए ये गुंडागर्दी ना करें, सरकार तो बदल जाएगी। तो अगर सरकारी कर्मचारी इस तरह से जनता को परेशान करेंगे तो फिर फेर चुनाव कैसे होगा? चुनाव तो निष्पक्ष चुनाव की बात कर रहा है ना। मैं फिर बता रहा हूं, धन बल, सत्ता बल, बाहुबल के प्रयोग से हम लोग नहीं डरने वाले। मुख्यमंत्री जी हारेंगे, कोई से मुहूर्त में करा ले नॉमिनेशन, उनकी हार निश्चित है। गोरखपुर की जनता मन बनाए बैठी है, सताए गए हैं गोरखपुर के लोग, और चार महीने डूब जाता है गोरखपुर। मुख्यमंत्री बिहार और बंगाल इलेक्शन करते हैं, जनता ने भी मन बना रखा है कि इनको बिहार बंगाल तो चले गए थे, उत्तराखंड भेज देना।
तो आप कह रहे हैं क्या कि गोरखपुर में आपकी जीत होगी?
गोरखपुर हम जीतेंगे, भारी मतों से जीतेंगे। और गोरखपुर में जो तानाशाही, फरमान तंत्र, हिटलरशाही है, उसका अंत निश्चित है। जनता मन बना के देख चुकी है और वो इंतजार करे चुनाव कब आए। जैसा मैंने कहा, हम मजबूती से लड़ेंगे। देखो मुख्यमंत्री को क्यों इतनी फौज उतारनी पड़ी, क्योंकि मुख्यमंत्री की समझ में आ रहा है कि चंद्रशेखर मजबूती से लड़ रहे हैं। और मैं नहीं डरता हूं मुकदमों से, मुझे कई थ्रेट और सब चीजें की जेल भेज देंगे तो मैं कह रहा हूं भेज दीजिए जेल, क्या फर्क पड़ता है इससे।
बाकी पार्टियों से भी उम्मीद है आपको समर्थन की?
मुझे जनता से बहुत उम्मीद है। बाकी पार्टी को उनको हराना होता तो वो उनके लिए कुछ मजबूत समीकरण तैयार करते। बाकी पार्टियां चाहती हैं कि उनको वॉक ओवर मिल जाए। और जो आज विपक्ष के लोग ये कह रहे हैं कि हम सरकार बनाने पे ये देंगे वो देंगे, तो उनकी पांच पांच साल की सरकार दी, क्या दिया जनता जानती है और जनता हिसाब करने के लिए तैयार बैठी है। सामाजिक परिवर्तन मोर्चा विकल्प है और सामाजिक परिवर्तन मोर्चा के जरिए सरकार बनेगी।